हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग UPSSSC JE CIVIL की जो 19 दिसंबर 2021 को एग्जाम हुई थी उसके क्वेश्चन का आंसर और सॉल्यूशन देखेंगे। तो वीडियो को देर किए बिना स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग का शो हो रहा है, fill in the blanks with correct option. Dash is used to measure horizontal and vertical angles. तो आप सभी को पता है कि इसका आंसर जो होगा थियोडोलाइट हो जाएगा, option number C. Next question देखते हैं, where should you implement the steel reinforcement in a singly reinforced beam. तो आप सभी को पता है कि टेंसाइल जोन में रेनफोर्समेंट को प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ dash EDM can be used up to range hundred kilometre while dash type is used with with a range of three kilometre. तो फ्रेंड यहाँ पे पहला जो होगा हंड्रेड किलोमीटर के रेंज पे होगा माइक्रोवेव और थ्री किलोमीटर के रेंज पे होगा इंफ्रारेड, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे question number four, which among the following is a constituent of a good brick. तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड बहुत ही इजी क्वेश्चन है, क्योंकि ऑप्शन देख के आपको लग ही गया होगा कि कितने इजी क्वेश्चन है। तो राइट आंसर होगा एलुमिना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Mansard truss is a combination of blank and blank trusses. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो हो जाएगा किंग पोस्ट और क्वीन पोस्ट। अपर पोर्शन में किंग पोस्ट रहती है और लोअर पोर्शन में क्वीन पोस्ट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो और बड़ा कर देता हूँ, देख सकते हैं six number question, fill in the blanks है, fine aggregate can pass through I S sieve of. तो आप सभी को पता है कि फ्रेंड जो four point seven five M M के से पास हो जाएगा वो फाइन एग्रीगेट कहलाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे फ्रेंड सेवन नंबर क्वेश्चन है, you have a plane and reinforced concrete footing leaning on the ground, which of the following limitation should you maintain for thickness at the edge of the footing. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, T greater than equal to fifteen centimetre. Next देखते हैं question number eight, which of the following foundation is adopted where the loose soil extend to a greater greater depth. तो इसका राइट आंसर होगा friend option number D, pile foundation. Next देखते हैं question number nine, fill in the blanks with correct answer, velocity correction is applied to account for. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो हो जाएगा एटमॉस्फेरिक एरर। मे बी फ्रेंड ये एक्चुअली मैंने पूरा इसका सर्च किया तो मुझे एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है। आपको अगर कुछ अदर ऑप्शन पे डाउट है और अगर लग रहा है कि वो होगा तो आप comment कर सकते हैं, मैं फिर से इसको चेक कर लूँगा। नेक्स्ट देखते हैं ten number question.
मैच द फॉलोइंग करना है फ्रेंड। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ट्रीटमेंट का प्रोसेस लिखा हुआ है और यहाँ पे मतलब लिखा हुआ है कि मतलब कोगुलेशन टू सेटल में क्या होता है क्या नहीं होता है, तो वो मैच करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट लिखा हुआ है कोगुलेशन टू सेटल। तो इसमें क्या होता है फ्रेंड, इसमें होता है कि केमिकल को ऐड किया जाता है, chemicals are added that cause small particle suspend in the water to clump together. तो यानी कि ए का हो गया टू, इसका टू हो गया। फिर लिखा हुआ है डिसइंफेक्शन, तो डिसइंफेक्शन में होता है friend chlorine, ozone, hydrogen peroxide it are use to remove bacteria, तो इसका हो जाएगा थ्री। इसके बाद अगर इस तरह सारा आपको मैच कीजिएगा तो फ्रेंड जो राइट ऑप्शन निकल के आएगा वो हो जाएगा आप, आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें भी मैच द फॉलोइंग करना है, रेशियो को फॉलोइंग मैच करना है उसके यूज रिस्पेक्टिव यूजेज के रूप में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड आपका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी होगा इसका राइट आंसर। अब यहाँ पे देख सकते हैं twelve number question, consider the given image, identify the one that is compose mostly of quartz sand. तो फ्रेंड यहाँ पे कुछ इमेज दी हुई है, इसमें आपको क्वार्ट्ज सैंड को आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पे क्लियरली फोटो मेंशन नहीं हो पा रही है, अच्छे से नहीं समझ में आ रही है, तो आई थिंक इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं thirteen number question, after analysing a flow meter you observe that it has enough straight pipe length before and after the meter, what is the major reason behind this pipe length. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, stabilise the flow profile within the flow meter. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसमें भी फिल इन द ब्लैंक्स है friend. Dash is term use to define a brick cut in such a manner that its one long face remain uncut. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो हो जाएगा option number D, closure. Next चलते हैं question number fifteen, match the following in context of the levelling staff. Levelling staff को उसके कॉरस्पॉन्डिंग उसके जो डिटेल है उस उसमें आपको मैच करना है। तो इस यहाँ पे देख सकते इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो हो जाएगा, आप इसको मैं राइट आंसर बता देता हूँ, आप उसको मैच करके देख लीजिएगा कि किसके बारे में क्या क्या बोला गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए हो जाएगा राइट आंसर इसका, ए का वन, बी का थ्री, सी का फोर, डी का टू। तो आप इसे मैच कर लीजिएगा क्या क्या बताया, क्योंकि क्वेश्चन बहुत बड़ी हो जा रही है और पूरी स्क्रीन पे नहीं आ पाएगी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, देखते हैं क्या है।
Dash refers to the dispersion of solid और liquid particle of microscopic size in the air. तो इसका राइट आंसर ऑप्शन एरोसोल। नेक्स्ट देखते हैं question number 17, identify the option that correctly complete the below statement. Horizontal distance obtained by tachometric observation पूछा गया, रिक्वायर स्लोप करेक्शन रिक्वायर करता है कि आप पुल करेक्शन रिक्वायर करता है या कि स्लोप और पुल करेक्शन कुछ भी रिक्वायर नहीं करता है। तो यही हो जाएगा friend right answer C, do not require slope and pull correction. तो ये सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट चलते हैं 18 number question, in the process of metallizing which metal is used in present practice of painting of bridge in Indian railways. तो इसका right answer option D iron. Next चलते हैं question number 19, what would be the total pressure on submerged block making an angle O with the fluid surface. तो इसका राइट आंसर होगा friend option number A, angle पे मतलब इस, इस कंडीशन में एंगल पे कोई ये डिपेंड नहीं करता है, इसलिए राइट आंसर एक्स ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 20, arrange the following step in ascending order of removal of shuttering. इसको आपको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है फ्रेंड कि किसमें ज़्यादा समय लगता है किसमें कम समय, जिसको कम, जिसमें कम समय लगता है उसको पहले लिखना है। तो इसका पहला जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, फिर हो जाएगा ए, फिर हो जाएगा आपका बी, फिर हो जाएगा आपका डी, यानी कि हो गया सी ए बी डी। तो सी ए बी डी कहाँ है देखते हैं, तो लास्ट ऑप्शन है हमारा friend D option, C A B D, यानी कि ये राइट आंसर हो जाएगा। 21 क्वेश्चन है, dash is prevented by the shear reinforcement in RCC. तो इसका राइट आंसर होगा friend option number D, diagonal tension. Next देखते हैं, तो 22 नंबर क्वेश्चन बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है फ्रेंड, लेकिन बहुत ही ईजी है। आप अगर इसको शुरू से अंत तक पढ़िएगा तो बहुत ही ईजी लगेगा। तो 22 नंबर का क्वेश्चन का आंसर मैं बता देता हूँ सीधे, आपका आंसर हो जाएगा option number B, A E C D B F. तो आप इसे चेक कर लीजिएगा फ्रेंड, क्या क्या बोला जा रहा है क्या नहीं। इसके नेक्स्ट देखते हैं question number 23, which among the following modes of measurement is true for calculating damp proof course DPC. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो हो जाएगा option number B, it is measured as per drawing stating thickness, the description must include framework, finishing, curing etc. यही होगा फ्रेंड का answer, right answer. Next question देखते हैं 24 number question, consider the given building types, identify the one that can be estimated using the centre line method. तो यहाँ बोला गया फ्रेंड हेक्सागोनल या सर्कुलर या ऑक्टागोनल, तो सभी को सेंटर लाइन से मेजर कर सकते हैं फ्रेंड। तो ये हो जाएगा option number D, right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखते हैं question number 25, Consider a T beam structure for light loading of continuous beam. What is the range of the ratio between its total length, sorry total depth with total span. तो फ्रेंड्स अगर आप इसे नोट भी कर सकते हैं, जो अगर यहाँ पे देखिए बोला गया है लाइट लोडिंग, अगर लाइट लोडिंग के केस में बोला जाएगा तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा option number D one fifteen to one twenty. अगर मीडियम के केस में बोला जाता है तो friend one by twelve to one by fifteen हो जाता मीडियम के केस में। और अगर हैवी के केस में बोला जाता तो friend one by ten to one by twelve हो जाता। तो आप इसे याद कर सकते हैं। अगर लाइट के केस में डी ऑप्शन हो जाएगा, मीडियम के केस केस में one by twelve to one by fifteen, और अगर हैवी के केस में बोला जाता है तो one by ten to one by twelve. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स बोला गया है a soil layer of depth H is divided into sub layer of thickness T to easy out the calculation of settlement of soil layer. You wish to calculate the final settlement by performing some operation on each thin layer. Which of the following option will help you to find the total settlement of the layer? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है फ्रेंड, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, the sum of individual settlement of the various thin layer. जितने भी थिन लेयर में उसको कन्वर्ट करेंगे उसमें से सभी का प्लस कर देंगे तो फाइनल मेरा सेटलमेंट आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, twenty seven number question, which of the following class with their respective description according to V O B oblique C DIN eighteen thousand three hundred. तो फ्रेंड इसके अकॉर्डिंग सॉइल को क्लासिफिकेशन क्या गया है, तो यहाँ पे क्लास लिखा हुआ है और उसका उस क्लास के रिस्पेक्ट में क्या सॉइल के लिए क्या बोला गया है तो वो हमको मैच करना है यहाँ पे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ट्वेंटी सेवन का, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पे फ्रेंड जैसे कि मैंने बी ऑप्शन बी को आंसर टिक किया तो यहाँ पे केवल class seven, class four, class one और क्लास सिक्स है, बाकी टू थ्री फाइव ये सब तो लिखा हुआ नहीं है। तो मे बी अगर नेक्स्ट एग्जाम में टू थ्री फाइव के बारे में पूछ लिया जाए तो आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, आपके स्क्रीन पे अपीयर होगा अभी एक पूरा चार्ट, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसके अकॉर्डिंग जो क्लासिफिकेशन की गई है वो चार्ट मैं शो करा रहा हूँ, इसे देख के आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं, मे बी अगर नेक्स्ट एग्जाम में पूछा जाए तो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं friend, soil and rock classes according to V O B oblique C DIN eighteen thousand three hundred DIN दो हज़ार नाइन। तो यहाँ पे देख सकते हैं classification of soil and rock. Class one में जो बोला गया है फ्रेंड वो टॉप सॉइल के बारे में बोला गया है। क्लास टू में जो बोला गया है वो लिक्विड सॉइल के बारे में बोला गया है। क्लास थ्री के बारे में जो बोला गया है easy to excavate. Class four के बारे में देख लेते हैं। क्लास फोर के बारे में देख लीजिए friend, class four moderately difficult to excavate. Class five के बारे में अगर देखना है तो hard to excavate. Class six के बारे में देख लेते हैं और बाकी जो डिटेल लिखे हुए हैं वो आप पढ़ सकते हैं, मैं पूरा डिटेल बताना नहीं जा रहा हूँ। क्लास सिक्स के बारे में easy to excavate rock and similar soil, और क्लास सेवन जो लास्ट है हार्ड टू एक्सकेवेट रॉक। तो ये आप फाइनली पूरी नोट कर सकते हैं जितने भी क्लास सेवन तक के नोट सॉइल को। नेक्स्ट बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 28 number question, fill in the blanks with correct option. The process to remove rust, mill scale oxidation and oil paint, old paint with the use of high velocity impact of abrasive sand and grit is known as. तो इसका राइट आंसर होगा friend option number B, blast cleaning. Next देखते हैं question number 29, Which of the following valve should be used when you want to flow of water to be in one direction considering it does not flow in the reverse direction as well? तो इसका जो राइट आंसर फ्रेंड ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रिफ्लक्स वाल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं question number 30, match the following. तो यहाँ पे फ्रेंड एस्टिमेट के टाइप लिखे हुए हैं और उस एस्टिमेट में क्या होता है वो लिखा हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो बता देता हूँ मैं फ्रेंड, और आप मैच करा लीजिएगा कि कौन कौन ऑप्शन में क्या क्या बोला गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, सी नंबर ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आप मैच करा लीजिएगा, देख लीजिएगा किस किस एस्टिमेट में क्या बोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 31 number question, fill in the blanks with correct option. Dash is a preliminary inspection of the area to survey in the theodolite traversing. तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रिकॉनेसेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं question number 32, out of the following option what will represent the horizontal angle between magnetic meridian and true meridian. तो इसका right answer option option number C, declination. Next question देखते हैं question number 32, match the following air pollutant with their respective sources. तो फ्रेंड यहाँ पे भी मैच ऑफ द फॉलोइंग है, तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो आप इसे मैच करा सकते हैं, ए मैंने ऑप्शन बता दिया, ए का 4, बी का 1, सी का 2, डी का 3। आप यहाँ से इसी टाइप से मैच करा सकते हैं। एक ए का जो ऑप्शन हो, ये जो ए है उसका रिलेशन है 4 से, बी है उसका रिलेशन है 1 से। इसी तरह आप मैच करा के देख लीजिएगा कि कौन कौन सा किस किस यूज में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 34 number question, A single room of size 5 meter into 6 meter enclosed by 20 centimeter thick wall has to constructed. The required foundation trench is 60 centimeter wide and 80 centimeter deep. Find the quantity of work, earthwork in excavation. तो फ्रेंड इसका आप कैलकुलेशन कीजिएगा तो इसका एक्यूरेट आंसर नहीं आता है, तो आप नियर बाय कोई भी आंसर ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, calculate the water required for the concrete mix in gallon if the water cement ratio is 0.6 litre per kg and 70 kg cement has been added. तो फ्रेंड यहाँ पे बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, वाटर सीमेंट रेशियो दिया हुआ है और सीमेंट का वेट दिया हुआ है, तो water cement ratio 0.6 into seventy कर दीजिएगा तो यहाँ आपका 42 आ जाएगा, और इसको गैलन में चेंज करने के लिए 42 डिवाइड बाई 3.678 कर दीजिएगा तो आपका लगभग 11.11 यानी कि ये ए ऑप्शन के अप्रॉक्स आंसर आएगा। Next question 36 number question दिख रहा होगा आपको, which of the following term is not related to tacheometric surveying. तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है friend, option number D answer हो जाएगा, रेडिएशन मेथड जो कि प्लेन टेबल सर्वेइंग के लिए यूज होता है, तो right answer option number D option हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन देखते हैं, 37 नंबर क्वेश्चन है friend, hydraulic lift best depict the application of which of the following. तो इसका राइट आंसर होगा friend option number B, Pascal's law. Pascal's law इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड, 37 का पास्कल्स लॉ। नेक्स्ट देखते हैं Next thirty eight number question, calculate the capitalised value of property if it fetches a net annual income of fifteen hundred rupees fifteen hundred and the highest prevailing rate of interest is five percent. तो इसका राइट आंसर होगा friend option number D thirty thousand. तो सिंपल है फ्रेंड, पंद्रह सौ गुना एक सौ बट्टे फाइव यहाँ पे कर दीजिएगा तो आपका जो आंसर निकल के आएगा ये आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखते हैं thirty nine number question, which of the following lines connect the liquid state with liquid and solid state mixture. तो फ्रेंड्स इसमें मैं खुद ही कंफ्यूज हूँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो मैं भी इसका मुझे तो लग रहा है डी ऑप्शन आंसर राइट होना चाहिए, टाई लाइन, क्योंकि मैंने सभी के डिफिनेशन पढ़े तो किसी का डिफिनेशन में ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं आया। सो मे बी सॉलिडस भी इसका राइट आंसर हो सकता है, तो आप देख लीजिएगा। अगर आप सभी को किसी को पता हो आंसर तो comment कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी। तो फ्रेंड यहाँ पे अरेंज करना है, यहाँ पे arrange the procedure steps in ascending order for a standard test of compression strength of a brick. तो फ्रेंड सारा यहाँ पे डिटेल लिखा हुआ है, आपको बस अरेंज करना है कि कौन सा पहले इवेंट करना होता है और कौन सा बाद में। तो सिंपल है फ्रेंड, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, E D C B A. यहाँ पे आप मैच करा लीजिएगा कि तो सिंपल है फ्रेंड, ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले the brick specimen are immersed in water at room temperature for twenty four hour, पहले उसको वाटर में चौबीस घंटे के लिए इमर्स करेंगे। Then remove the specimen and drain out any surplus moisture at room temperature. इसके बाद फिर <clears throat> जो फ्रॉग होंगे, the frog and all the voids in the bed face are filled with cement mortar. इसके बाद जो होगा फ्रेंड उसमें the brick are stored under damp jute bags of twenty four hour followed by the immersion in clean water for three day. और इसके बाद फिर फाइनल टेस्ट में देंगे। Test the sample by keeping the mortar filling face upward and flat face horizontal in compression testing machine and note down the crushing load. तो यही है फ्रेंड, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं, Irregular projection appear on the body of timber because of shock at young age, younger age is known as. तो इसका राइट राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बल्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे forty two number question, identify the soil that get accumulated at its place of origin only. तो फ्रेंड जहाँ से आप वो <clears throat> वेदर्ड होता है वहीं पे ट्रांसपोर्ट ना होके वहीं पे जमा हो जाता है, तो फ्रेंड ऐसे सॉइल को option number B right answer हो जाएगा, option number B residual soil कहते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं friend forty three number question, in the context with plane table surveying system which method is being expressed by the following diagram. तो फ्रेंड आप सभी को पता है इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा intersection method. Option number D हो जाएगा right answer friend, intersection method. Next देखते हैं question forty four number question, which of the following which of the following is the most convenient and portable tool for the direct direct computation of direction that mean horizontal angles. तो राइट आंसर होगा friend option number A prismatic compass. Next देखते हैं What absorbent is used to determine water content in soil as per I S two seven two zero part two nineteen seventy three. तो राइट आंसर हो जाएगा friend option number C, calcium carbide. Next देखते हैं फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, choose the correct order of material to fill in the blanks. तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं, according to engineers engineering science particle with diameter smaller than two micron है friend zero point zero zero two M M are term as, तो यहाँ पे हो जाएगा clay, while those with diameter between zero point zero zero two to zero point zero zero six M M are called silt हो जाएगा यहाँ पे, those between zero point six zero point zero zero six and two M M are called sand यहाँ हो जाएगा, और यहाँ पे फाइनली ग्रेवल हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो हो जाएगा option number B, clay silt sand gravel. इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड बी, बी हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखते हैं question number forty seven, fill in the blanks with correct option. Prismatic compass is mainly used to, तो यहाँ पे हो जाएगा friend option number C, to find the bearing of traverse, to find included angles. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, यहाँ पे मैच द फॉलोइंग करना है फ्रेंड। तो जो एक मिनट यहाँ पे देख सकते हैं मैट्रिक चेन जो होता है फ्रेंड वो widely used and available in length of five, ten, twenty and thirty metres. इसके बाद जो है बी है जो सर्वेयर चेन वो है length is is forty sixty six feet and has hundred links widely use for land measurement. Square chain make one acre ये हो जाएगा। इंजीनियर्स चेन होगा फ्रेंड लेंथ इज हंड्रेड फीट और रेवेन्यू चेन जो हो जाएगा वो थर्टी थ्री फीट हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप मैच करा सकते हैं। यहाँ पे फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है friend, you have to you have to construct a building under water, identify the kind of lime that should be used in such a scenario. तो राइट आंसर होगा friend option number B, hydraulic lime. Next question देख सकते हैं, heavy loaded RCC column and RCC arches of longer span uses mortar composing of cement, sand and aggregate in which of the following ratio. तो इसका राइट आंसर होगा friend option number A, one two two. Next question बोला गया identify the type of roof from the image shown below. ये जो इमेज दिया हुआ है फ्रेंड इससे आपको पता करना है कि ये किस टाइप का ट्रस रूफ ट्रस है। तो यहाँ पे टाई बीम दिया हुआ फ्रेंड, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा couple close roof, C option हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fill in the blanks with correct option. Typically heavy mortar should have a bulk density of, इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पंद्रह सौ के जी पर मीटर क्यूब। नेक्स्ट देखते हैं question number fifty three, which of the following method of grading of aggregate are the sample of fine and coarse aggregate passed through nine standard sieve. तो इसका राइट आंसर option option number C, by fineness module method. Next देखते हैं fifty four, which of the following option is not a variation of magnetic declination. तो इसका राइट आंसर होगा option number D, irregular variation. Fifty nine fifty five number question friend, choose the option that best describe gable. तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, the triangular upper part of a wall formed at the end of the pitched roof.
नेक्स्ट देखते हैं 56 number question, which of the following machine can be used for the top soil removal. तो राइट आंसर होगा friend option number B scraper. Next देखते हैं shuttering of beam spanning over six metre should be removed in, तो राइट आंसर होगा फ्रेंड 21 डेज। नेक्स्ट देखते हैं 58 number question, electromagnetic waves are least affected by which of the following parameter. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा friend option number D wind speed. यहाँ पे आप देख सकते हैं the velocity of light electromagnetic waves through the atmosphere can be affected by temperature है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और वाटर वेपर है, यानी कि विंड वेलोसिटी यहाँ पे विंड स्पीड कहीं पे नहीं दिया हुआ है, तो राइट आंसर होगा विंड स्पीड। नेक्स्ट क्वेश्चन है friend, specify the name of the test done to analyse the composition of loam using the reference image. यहाँ पे जो इमेज दी हुई है उसे पता करना है कि ये कौन सा टेस्ट है। तो फ्रेंड ये तो कहीं पे आपको मिलने, मुझे भी खुद मिल नहीं रही, मैंने बहुत जगह खोजा, तो इसका राइट आंसर मेरे ख्याल से निबल टेस्ट होना चाहिए। तो आपको क्या लगता है आप comment करके बता सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं specify the name of the bricks used for use for the image shown. यहाँ पे जो नीचे इमेज दिया हुआ है ये किस टाइप का है फ्रेंड उसको बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा friend option number A splay header. Next देखते हैं question number 61, consider two fluids having specific volume as S one and S two, what would be the relation between mass density D one and D two. तो इसके जस्ट अपोजिट होता है friend, S one less than S two है तो D one greater than D two होगा। तो right answer option number A. Next देखते हैं 62 number question, you have to transform kinetic energy to hydrodynamic energy, which of the following should you use to perform the above operation. तो राइट आंसर होगा friend option number D centrifugal pump. Next देखते हैं 63 number question, identify the technique generally preferred for contouring rough country where ordinary level is tedious and chaining is slow and inaccurate. Right answer friend option number B tachometry surveying. Next देखते हैं 64 number question, in a tachometric equipped with an analytic lens which is used to measure distance using principle of angular surveying without using a chain or measuring tape, the additive and multiplying constant respectively are. तो एडिटिव पहले बोला गया, इसके बाद मल्टीप्लाई, तो 0 और 100 होगा फ्रेंड। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखते हैं 65 number question, in a close traverse with 5 side the error found from the fore bearing and back bearing of the last line is 1 degree plus 1 degree, the correction to the third line will be. तो फ्रेंड 1 डिग्री है यानी कि 60 मिनट है, तो बट्टे 5 कर देंगे तो 12 हो जाएगा, 12 मिनट, 12 मिनट हो जाएगा फ्रेंड। तो थर्ड लाइन के लिए बोला गया तो 12 इंटू थ्री कर देंगे 36। तो राइट आंसर होगा friend option number B 36 minute. Next देखते हैं from the given option identify the tool used by engineers to get constant levelling each time. Right answer होगा friend option number B auto level. Next देखते हैं friend question number 67, fill in the blanks with correct option. Straight line method, constant percentage method, sinking fund method and quantity survey method are used to determine. Right answer option number A depreciation. Next question देखते हैं 68 number question, 68 नंबर क्वेश्चन है friend, consider the following property, identify the ones that are varied with a variation in effective stress. तो ऑप्शन 1 है compressibility, shear strength and permeability. तो राइट आंसर फ्रेंड तीनों के तीनों वेराई करेगा इफेक्टिव स्ट्रेस के रिस्पेक्ट में, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 69, specify the correct formula for year of purchase, years purchase from the below mention option. तो राइट आंसर option option number A 100 by rate of interest. Next question 70 number question देखते हैं, identify the most accurate brick bond shown in the image. तो ये जो इमेज दिया हुआ है फ्रेंड वो बताना है कि कौन सा बॉन्ड है ये। तो इस देखिए फ्रेंड एक तरफ पूरे के पूरे हेडर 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 दिए हुए और इधर स्ट्रेचर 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 दिए हुए हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड वो हो जाएगा one and a half brick English bond. तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 71, consider a 12 inches high slump cone having 8 inches in diameter at the top. How many layers of the concrete should you place to fill this cone? तो राइट आंसर फ्रेंड ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 4 इक्वल लेयर्स बाय वॉल्यूम। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 72। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए identify the instrument shown in the image. जो यहाँ पे इमेज में दिया हुआ है फिगर उसको आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा किस कौन सा इंस्ट्रूमेंट है। तो राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जीओडी मीटर। 73 नंबर क्वेश्चन देखते हैं friend, points A B, points A and B are sixty hundred metre apart across a river, the reciprocal level measured are. तो फ्रेंड यहाँ पे कुछ मिसिंग है जिसके कारण वो उस डाटा के कारण ये कैलकुलेट नहीं किया जा सकता, तो ये क्वेश्चन तो कैलकुलेट नहीं किया जा सकता। अगर डाटा उधर से मिसिंग है तो सबको इसमें नंबर मिल जाएगा, टेंशन ना लें। 74 नंबर क्वेश्चन है, consider an area having ordinates 1.5 metre, 2.4 metre, 3.3 metre, 4.4 metre. What would be the traverse area by using Simpson's rule given that D equal to 15। तो आप फॉर्मूला लगाइएगा फ्रेंड, तो इसका राइट आंसर जो आएगा 110 पॉइंट समथिंग आएगा। तो यहाँ पे इसके अप्रॉक्स में देख लें तो friend right answer option number B के साथ जाना चाहिए, तो ये बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड। नेक्स्ट देखते हैं question number 75, which of the following option correctly define the subsidiary station. तो फ्रेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, points close to main, main station to avoid intervening obstruction. Next देखते हैं friend question number 76, identify the option which hold true in case of the depth of neutral axis of a doubly reinforced beam. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। If it is greater than the depth of critical, critical neutral axis the concrete attain its maximum stress earlier. Right answer होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखते हैं 77 नंबर क्वेश्चन है friend, triangular technique is classified as, as primary, secondary and tertiary triangulation depending on the area it cover. The correct order of length of the base line is given as. तो फ्रेंड ट्रायंगुलेशन चैप्टर में आप लोग पढ़े होंगे कि प्राइमरी का सबसे ज़्यादा होता है, इसके बाद सेकेंडरी का होता है, इसके बाद टर्सरी का होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखते हैं question number 78, which among the following is true in case of timber and steel shuttering. तो right answer option option number C, steel forms are stronger, durable and have a longer life than timber formwork and their reuse, reusages are more in number. Next देखते हैं 79 number question, Fill in the blanks with correct option as per I S दस एक दस सात सौ उन्नीस पाँच पाँच सात एंड उन्नीस nineteen seventeen code specification bricks with compressive strength not less than dash K G per centimetre square are term as first class brick. तो आप सभी को पता है फ्रेंड 105 होगा इसका राइट आंसर, जिसको आप newton per M M cube square में बोलते हैं टेन पॉइंट फाइव। तो ये हो जाएगा। एट्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following typically determine a substance bar. तो इसका right answer option option number B, short distance of up to two hundred metre. तो फ्रेंड इस वीडियो में केवल एट्टी नंबर तक की क्वेश्चन को सॉल्व आंसर दे रहा हूँ, और अगर 80 से जो 125 नंबर तक के क्वेश्चन है उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर दूंगा। आप लोग comment कीजिएगा तो मैं कर ऐसे भी मैं अपलोड कर ही दूंगा, ताकि आप लोग को पता चले कि आपका कितना आंसर कितना आंसर सही हो रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में 81 से लेकर 125 तक के क्वेश्चन को लेकर। Thank you for watching the video.